हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोग सभी को मेरा यूट्यूब चैनल पे। मैं आज आप लोग के लिए फिर से एक नया recipe के साथ में आई हूँ। तो आज मैं आप लोग के बीच में शेयर करूँगी कुछ Uniquerecipe, जिसे देख आपके मेहमान तो खुश होंगे ही होंगे, साथ में आपके घर के सारे मेंबर खुश होने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इस recipe को बनाने के लिए इंग्रेडिएंट्स तो मैंने आपको समझा दिया है, तो आप देख ही सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम चने को लेंगे, भिगोए हुए चने को, जिसका क्वांटिटी है हंड्रेड ग्राम। तो ओवरनाइट इसको हमने भिगो दिया था। पिल आउट करके दो आलू लिया है हमने, इसको भी साथ ही साथ बारीक चॉप करके इसी के अंदर में मिक्सअप कर देंगे। और साथ ही साथ दो ग्रीन चिल्ली लेंगे, स्पाइसी कम ज़्यादा, हाफ इंच टुकड़ा जिंजर, दो से तीन पीसेस गार्लिक, साथ ही साथ इसका प्यूरी तैयार कर लेंगे। तो फाइनली इसका प्यूरी तैयार कर लिया है। तो इसको हमने एक बॉल में ट्रांसलेशन कर दिया है। अब इसके अंदर में जाएगा आपका मनपसंद का वेजिटेबल। तो हमने बीन्स लिया है तीन से चार पीसेस, साथ ही साथ दो गाजर को ग्रेटेड कर लिया है। आप इसके अंदर में चाहे तो आपके मनपसंद के बहुत सारा वेजिटेबल ऐड कर सकते हो। और हमने यहाँ पे लिया हुआ है कुछ मसाले पाउडर, अजवाइन वन टीस्पून, भुना हुआ जीरा पाउडर, भुना हुआ धनिया powder one teaspoon, mango powder one teaspoon, chilli powder, red chilli powder और साथ ही साथ स्वाद का हिसाब से नमक। तो सारा मसाला को हम इसमें मिक्सअप कर देंगे और अच्छे से मिला लेंगे। और इसमें हमने यहाँ पे लिया है ब्रेड क्रम्स। ब्रेड क्रम्स इतना बोल के हम इसका क्वांटिटी नहीं बता सकते, आप थोड़ा सा ज़्यादा ही ब्रेड क्रम्स तैयार करके रखिएगा। जितना ज़रूरत होगा हम उतना इसमें ब्रेड क्रम्स ऐड करने वाले हैं। तो ब्रेड क्रम्स ऐड करते हुए हम इसको स्पून से इस तरह से मिक्सअप करते रहेंगे। चाहे तो आप हाथ से भी मिला सकते हो। और हथेली में हम थोड़ा सा ऑयल लेंगे और इसके अंदर में मिक्सअप करके डो बनाना चालू करेंगे। और हाँ, आपको बता दूँ, जब हमने इसको ब्लाइंड किया था कच्चे चने और पोटैटो को, तो हमने इसमें एक भी पानी यूज़ नहीं किया था। विदाउट पानी हमने इसको ब्लाइंड किया था। अब दोबारा से इसमें ब्रेड क्रम्स ऐड करते हुए इसका जो मॉइस्चर है थोड़ा कम करेंगे। इसी तरह से हमने सारा मिश्रण को एक डो का फॉर्म में तैयार कर लिया है। ये हल्का सा मॉइस्चर अभी भी है, लेकिन ये बाद में ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि इसमें हमने कच्चे आलू का जो इस्तेमाल किया था, इससे हल्का मॉइस्चर होना स्वाभाविक है। तो छोटा-छोटा लोइया हम एक ही मेथड में इस तरह से हथेली में लेंगे। अब इसका शेप देते हुए कटलेट तैयार करेंगे। आप शेप कैसे भी दे सकते हो, हम इसको राउंड शेप दे रहे हैं। इस तरह से हथेली में रख के हम प्रेस करेंगे, तो साइड से भी इस तरह से प्रेस करेंगे।
और ये हमने पाँच पापड़ का क्रम्स बना के रखा था और ये पापड़ का क्रम्स में हम रोल करते हुए इस तरह से मिलाएँगे। तो ये हमारा कटलेट बनके रेडी है। हमने पापड़ क्रम्स में इस तरह से रोल भी कर लिया और एक प्लेट में रखेंगे इस तरह से सारा हम कटलेट को इसी तरह से शेप देंगे और इसी तरह से पापड़ क्रम्स में रोल करके हम रखेंगे। जो इसका हल्का मॉइस्चर दिख रहा है ना आपको, ये पापड़ क्रम्स में मिलते ही इसका नमी कम होने लगेगा। देखिए तो इस तरह से सारा कटलेट को हमें इस तरह से तैयार कर लेना है। तो दो प्लेट में हमने भर के तैयार कर लिया है सारा कटलेट को। तो इसको हम तुरंत छानेंगे नहीं, आप चाहे तो इसको फ्रीज में कम से कम चार से पाँच घंटा सेट करके रखें। और जब भी आपको खाने का टाइम होना तभी हम कटलेट को निकाल के छानेंगे और सर्व करेंगे। अब हम इसको छानने के लिए तैयार कर रहे हैं तो पेन को बिठा देना है। पेन को अच्छे से हीट कर लेंगे। बड़ा दो चम्मच हम रिफाइंड ऑयल ऐड करें। अच्छे से पेन को फैलाते हुए ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। जैसे ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो जाए ना तो हम गैस को ना कम कर देंगे, क्योंकि कटलेट कभी भी हम लो फ्लेम में तैयार करेंगे ताकि अंदर तक कुक हो। और इस कटलेट का खासियत ये है कि इसको ज़्यादा ऑयल में छानने का आवश्यकता नहीं है, ये कम से कम ऑयल में बन के तैयार होता है और ज़्यादा तेल भी एब्जॉर्ब नहीं करता है, तो ये बहुत ज़्यादा हेल्दी भी बन के तैयार होने वाला है। तो अब दूसरा और भी हमें टर्न कर लेना है कटलेट को। एक बाजू से हमारा कटलेट अच्छे से सिक चुका है, तो चारों बाजू से अच्छे से सिकते हुए इसको कलर अच्छे से चेंज होने तक हमें इसे कुक करना है। ये जितना अच्छे से कलर चेंज होके कुक होगा उतना ही अंदर तक कुक होगा और अंदर से सॉफ्ट और बाहर से क्रिस्पी बन के हमारा कटलेट जो है तैयार होगा। तो प्रॉपरली हमारा कटलेट अच्छे से सिक चुका है। तो सारा कटलेट को ऑयल छानते हुए हम इसको बाहर करेंगे। देख रहे हो हमने सिर्फ और सिर्फ दो चम्मच ऑयल ऐड किया था, उसमें भी ऑयल ज़्यादा एब्जॉर्ब नहीं किया है कटलेट ने, तो इसमें और भी ऑयल रह गया है। तो हम दोबारा और ऑयल का इस्तेमाल नहीं करेंगे। इसी ऑयल में हमारा बाकी का जो कटलेट है वो भी आराम से कुक हो जाएगा और सारे कटलेट को इसी तरह इसी ऑयल में हम छान के निकाल लेंगे। तो फाइनली हमारा कटलेट बन के तैयार है कच्चे आलू चने की, बिल्कुल यूनिक तरीका से, जिससे देख आपका मेहमान तो खुश होंगे ही होंगे, साथ में आपके फैमिली में सारे मेंबर खुश होंगे। तो गर्मा गर्म हम इस तरह से टोमेटो केचप का साथ में सर्व करेंगे।
ये कटलेट जितना देखने में लुक अच्छा आ रहा है ना, उतना ही खाने में टेस्टी है। आपका पेट भर जाएगा पर आपका मन नहीं भरेगा और अंदर से इतना सॉफ्ट और बाहर से इतना क्रिस्प बन के तैयार हुआ है। होप कि ये recipe आपको यूनिक लगी होंगी या अच्छी लगी होंगी तो प्लीज़ एक लाइक शेयर ज़रूर करें। और आप पहले बार मेरे चैनल को देख रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching me.